Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. So देखिए, आप ऑलरेडी जानते हैं कि हमने लास्ट लेक्चर के अंदर काइनेमेटिक इक्वेशन को डिराइव किया था बट विद द सिंपल मेथड। आज के लेक्चर के अंदर हम GRAPHICAL METHOD से कैसे इन फॉर्मूलाज को डिराइव करते हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं, तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए, आज हमने बात करनी है अपने GRAPHICAL METHOD की। तो एक ग्राफ की हेल्प से हम कैसे ये जो फॉर्मूलाज है डिराइव कर सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं। और जब मैं कहता हूँ कौन से फॉर्मूलाज, तो हमने कुल मिला के चार फॉर्मूला स्टडी किए थे। एक हमारे पास था v is equal to u plus a t, ठीक है, और उसके बाद नेक्स्ट है हमारे पास s equal to u t plus half a t का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद हमारा सी पार्ट में आता है v square minus u square equal to two a s, और फाइनली हमारा आता है s nth is equal to u plus a by two into two n minus one. तो इन सभी फॉर्मूलाज के बारे में मैंने ऑलरेडी आपको लास्ट लेक्चर में समझाई दिया था। आज के लेक्चर के अंदर हम इनको फिर से डिराइव करने वाले हैं विद द GRAPHICAL METHOD, और नेक्स्ट वीडियो जो मैं डालूंगा उसमें कैलकुलस मेथड करवाऊंगा। तो ज़्यादातर आपके स्कूल के अंदर ग्राफिकल या कैलकुलस मेथड के ऊपर DERIVATION करने को आ जाता है। एंड, uh, चलिए आज हम GRAPHICAL METHOD सीख लेते हैं कि कैसे हमें इसको करना है। देखिए, DERIVATION किसी की भी हो, लेकिन जो नॉर्मल ग्राफ हम इस्तेमाल करते हैं वो है वेलोसिटी टाइम ग्राफ का आपका ग्राफ। देखिए बहुत सिंपल सा ग्राफ है आपका, और इसी को ही हम हर एक DERIVATION में इस्तेमाल करेंगे। बट हाँ, जो लास्ट वाली इक्वेशन है एस एन एथ वाली, उसमें थोड़ी सी वेरिएशन करेंगे। अभी के लिए देख लीजिए इसको कैसे करना है। देखिए, तो सबसे पहले ये मेरा यहाँ पर वेलोसिटी रिप्रेजेंट करेगा और यहाँ पर मेरे पास टाइम जो है वो रिप्रेजेंट करेगा। इसका यूनिट होगा मीटर पर सेकंड। गलती है, यहाँ पर आपका सेकंड होगा क्योंकि टाइम है ना, इस वजह से यहाँ पर आपका सेकंड होगा, और यहाँ पर इसका जो यूनिट है वो है मीटर पर सेकंड का, ठीक है। अच्छा, तो मैं ये मान के चल रहा हूँ कि at t equal to zero मेरी बॉडी की एक इनिशियल, इनिशियल वेलोसिटी है, जो कि है आपकी इनिशियल वेलोसिटी है, मैं थोड़ा सा इसको ठीक कर देता हूँ, तो वो की है हमारा u। तो इसलिए हमारा जो ग्राफ है ना वो एक्चुअली में जब हमारा t zero है तो इसकी क्योंकि एक इनिशियल वेलोसिटी थोड़ा ऊपर से स्टार्ट होगा, and at time t equal to t, यहाँ पर जो इसकी फाइनल वेलोसिटी होगी वो मैं यहाँ पे v ले लूँगा। तो बहुत सिंपल है। देखिए, जब हमारा t equal to zero है तब इसकी एक इनिशियल वेलोसिटी है और उसकी जो वैल्यू है यहाँ से यहाँ तक वो हमारी u है। तो बेसिकली ये पॉइंट की जो वैल्यू है वो u है।
And after some time t, after some time t इसकी अब एक फाइनल वेलोसिटी है, let it be v, ठीक है। तो ये आपके पास यहाँ पर v को रिप्रेजेंट कर रहा है। थोड़ा सा इसको ऐसे मिला देता हूँ। तो बस इन दोनों को ज्वाइन कर दीजिए एक स्ट्रेट लाइन के साथ। ये देखिए ये आपका ज्वाइन हुआ। तो ये वो ग्राफ है वेलोसिटी टाइम ग्राफ जिसकी हेल्प से हम अपने ये जो इक्वेशन है इनको डिराइव करेंगे। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, देखिए कैसे करेंगे। सबसे पहले हम करेंगे v is equal to U plus A T। इसकी शुरुआत बहुत सिंपल एक स्टेटमेंट से करेंगे, वो ये कि slope of velocity time graph, velocity time graph, ठीक है, ये हमें क्या देता है, ये हमें देता है एक्सेलरेशन। क्या देता है हमें? एक्सेलरेशन देता है। बस इसी चीज को ध्यान में आपने रखना है। तो देखिए एक्सेलरेशन इज इक्वल टू, जब हम किसी भी ग्राफ का स्लोप निकालते हैं तो सबसे पहले हमें एक राइट एंगल ट्रायंगल क्रिएट करना होता है, जैसे आप देख सकते हो। और स्लोप का मतलब होता है आपने अगर ये एंगल थीटा बना रहा है तो टेंजेंट थीटा आपने फाइंड करना है अगर आप स्लोप की बात करते हो। और टेन थीटा जो है वो होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। बेसिकली ये आपका परपेंडिकुलर हो गया और ये आपका मतलब यहाँ पे बेस हो गया। तो ये, ये जो पॉइंट है ये v रिप्रेजेंट कर रहा है ये पॉइंट u को, तो ऑब्वियस है ये जो है वो v माइनस you consider किया जाएगा। और यहाँ पे टाइम ज़ीरो है, यहाँ पे t है, तो ये जो आप देख रहे हो लेंथ, ये आपका t लेंथ हो जाएगा। तो स्लोप जो है वो बेसिकली tan थीटा से फाइंड किया जाता है, जो कि परपेंडिकुलर अपॉन बेस है। परपेंडिकुलर आपका हो जाएगा v माइनस you और बेस आपका t है। तो फाइनली आ गया a is equal to v minus u over t। ये t इधर लेके जाइए, सो आ जाएगा v minus u equal to a t and finally v is equal to u plus a t। तो इस तरीके से आप अपना जो पहला फॉर्मूला है वो आसानी से डिराइव कर लोगे, ठीक है। देखिए अब हम बात करेंगे अपने बी दैट इज नेक्स्ट फॉर्मूले की। नेक्स्ट फॉर्मूला क्या है हमारा, s equal to U T plus half into A T का स्क्वायर। आपके लिए मैं फटाफट अब ये ग्राफ फिर से बना देता हूँ, ठीक है। याद रखें वो ग्राफ कैसा दिखता था आपका। ये वेलोसिटी है आपकी, मीटर पर सेकंड इसका यूनिट है, यहाँ पे आपका टाइम होगा और इसका यूनिट सेकंड है, तो ये इस तरह से दिखाई देगा। और ग्राफ कुछ ऐसा सा आपका बना था अगर आपको याद हो। ये जो पॉइंट है वो u रिप्रेजेंट करता है और ये जो सामने वाला पॉइंट है, जो ये वाला ना, ये वाला जो पॉइंट है ये v रिप्रेजेंट करता है और नीचे वाला जो टाइम है वो आपका t है। चलिए डन। अब हम क्या करेंगे, अब बस अब क्योंकि मुझे डिस्प्लेसमेंट पता करना है तो इसके लिए जो स्टेटमेंट हम इस्तेमाल करेंगे वो मैं आपके लिए यहाँ पे लिख रहा हूँ। कहता है कि area under under V T graph, V T graph, ठीक है ना, वो हमारा डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है, डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है। और यहाँ पर डिस्प्लेसमेंट एस है हमारी, ठीक है, डिस्प्लेसमेंट के बराबर होता है। अब देखिए बात बहुत सिंपल है, यहाँ पर देखिए अगर मैं डिस्प्लेसमेंट फाइंड कर रहा हूँ, डिस्प्लेसमेंट, तो देखिए यहाँ पर मैं एस लिख दूंगा and that would be equal to half into sum of parallel side. Parallel side क्या है आपका, देखो देखने में आपको ये पूरा एक ट्रेपीजियम नजर आएगा और ट्रेपीजियम का फॉर्मूला होता है सम ऑफ पैरेलल साइड। देखिए ये वाला और ये वाली जो साइड है वो दोनों के दोनों आपकी पैरेलल है, इसकी वजह से यहाँ पे u plus v आपके पास आएगा, half into sum of parallel side into distance between parallel side. दोनों के बीच का डिस्टेंस क्या है, t है ना, यहाँ से लेके यहाँ तक क्या है, t है, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई हम t के साथ कर देंगे और इस तरीके से आप इसका एरिया अंडर कर्व निकाल सकते हैं। अब देखिए आपको पता है कि v हमारा u plus A T के बराबर होता है, तो बस वैल्यू सब्स्टिट्यूट करें और आपका जो फॉर्मूला है वो तैयार हो जाएगा। मतलब ये कि one by two into U plus यहाँ पे आएगा, अ, u plus A T, v की जगह पे मैंने डाल दिया u plus A T into T, तो फाइनली बन गया half into two U plus, हमारे पास आ गया, अ, हाँ टू you और ये हमारे पास ए टी है ना, तो यहाँ पे ए टी आ गया इंटू टी, टी मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हाफ इंटू हमारे पास आ गया two U T plus A T square. अब इस हाफ को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं तो फाइनली देखो क्या बनेगा, टू से टू कटेगा तो एस इक्वल टू आ जाएगा U T plus half A T square के साथ मल्टीप्लाई हो गया। और ये देखिए किस तरह आसानी से आपने अपना ये फॉर्मूला जो है वो डिराइव कर लिया है। देखा कितना ज़्यादा आसान था, कोई मुश्किल नहीं थी, ठीक है। चलिए अब मैं आपको लेके चलता हूं आपके, अ, that is next B part की तरफ कि बेटा बी पार्ट आपने कैसे करना है, ठीक है। सो देखिए अब हमने बात करनी है अपने थर्ड इक्वेशन की, जो कि है v square minus U square equal to two A S की। सेम वही ग्राफ, इसमें कोई डिफरेंस नहीं रहेगा आपका, और क्योंकि इसमें डिस्प्लेसमेंट मुझे फाइंड करना है और उसको वेलोसिटी के साथ रिलेट करना है, तो बस करना ये होगा कि यहाँ पर आपको फिर से एरिया अंडर कर्व करना है, एरिया अंडर कर्व, ठीक है ना, ये आपने करना है। तो वो क्या देगा आपको, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट दे देगा ऑफ, uh, वी टी ग्राफ कर देता हूँ तो थोड़ा सा आपको समझ में आ जाएगा। तो देखिए S equal to half into, फिर से वही बात बेटा, सम ऑफ पैरेलल साइड, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ आपके लिए ना ताकि याद हो जाए, sum of parallel sides into distance between parallel side.
तो बड़ा आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। तो half into sum of parallel side में आ जाएगा u plus we और डिस्टेंस क्या है आपका t है। अब आप अपने थोड़े फॉर्मूले को देखो, क्या इस फॉर्मूले के अंदर आपको t दिखाई दे रहा है? नहीं दिखाई दे रहा ना। तो बस हमने क्या करना है कि सिंस, uh, हमारा v u plus A T के बराबर होता है तो t जो है वो actually v minus u over a आपका बन जाएगा, जो आप अबव फॉर्मूला से, ये वाला जो फॉर्मूला ऊपर वाला है, इससे आप ये फाइंड कर सकते हो। बस ये वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करनी है और आपका आंसर तैयार है। देखो कितना आसान था आपका। So basically this is half into u plus v into v minus u over a. तो देखो v minus u into v plus u, तो ये बन गया a plus b into a minus b क्या होता है, a square minus b square ना। तो बिल्कुल एग्जैक्टली वही चीज आपकी यहाँ बन रही है। तो s equal to one by two a into v square minus u square बन गया, और इसको यहाँ पे ले जाइए बस, that is the only thing you have to do. अगर आप उसको उधर ले जाते हो तो फाइनली आपके पास आ जाएगा v square minus u square equal to two a s. तो लीजिए आपका थर्ड फॉर्मूला भी मैंने यहाँ पे डिराइव कर दिया है। क्यों, आसान था ना। देखिए अब हम बात करते हैं अपने आखिरी बट इंपॉर्टेंट DERIVATION की तरफ, एंड वो जो DERIVATION है आपकी है S nth is equal to U plus A by two into two N minus one. इसका ग्राफ दिखने में सेम है बट जो वैल्यूज मुझे लेनी है वो थोड़ी सी अलग लेनी है। तो वो क्या करना है मैं आपको उसके बारे में बताता हूँ। देखिए सबसे पहले आप अपना ग्राफ क्रिएट करेंगे। ये ग्राफ थोड़ा सा अलग होगा, मैंने आपको पहले बता दिया है, इसलिए थोड़ा ध्यान से आप देखिए कैसे करूंगा मैं इसको। सिंपल बहुत है, टफ नहीं है, सिंपल बहुत है, बट आपको फिर भी इसको थोड़ा सा अच्छे से समझना पड़ेगा, ठीक है। सो ये मेरी, अ, वेलोसिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, यूनिट है मीटर पर सेकंड का, ये ऐसे शो करेंगे। यहाँ पर जो है टाइम जो है वो सेकंड में लिया जाएगा और इधर की तरफ हम इसको रिप्रेजेंट करेंगे। अब करना क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए जो ग्राफ है ना, ग्राफ तो आपका ऐसे ही बनेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन बात यह है कि ये एस एन एथ है, हमें सिर्फ एक सेकंड के गैप के अंदर सारी रीडिंग्स लेनी होती है। तो मान के चलता हूँ कि जब मेरा time t equal to n minus one है तो उस टाइम पर जो मेरी वेलोसिटी है वो है मेरी v, uh, n minus one, ठीक है। और जब टाइम मेरा t equal to n है उस टाइम पर, उस टाइम पर जो मेरा वेलोसिटी की वैल्यू है वो वी एन है आपकी, ठीक है, सिंपल हो जाएगा। तो मैंने दो पॉइंट यहाँ पे कंसिडर किए हैं, एक पॉइंट ये है ए और दूसरा पॉइंट है मेरा बी ऑन दिस ग्राफ। ये बात थोड़ा याद रखना बस जी। अब मैं क्या करूंगा, इसका एरिया अंडर कर्व निकालूंगा, because velocity time का आपका एरिया अंडर कर्व आपको डिस्प्लेसमेंट देता है, बट एक ही सेकंड का गैप है इन दोनों में, तो ये एस एन एफ देगा यहाँ पे। तो एरिया अंडर Area under V T graph, V T graph क्या देता है आपको? वो देता है डिस्प्लेसमेंट, डिस्प्लेसमेंट। और यहाँ गैप सिर्फ एक सेकंड का है तो इसलिए ये स्पेशली आपका एस एन ही प्रोवाइड करेगा, ठीक है। तो अब एरिया अंडर कर्व किसका निकालोगे? इसका निकालोगे। मैं आपको ऑलरेडी यहाँ पे अच्छे से बता चुका हूँ बेटा कि ये एक पैरेललोग्राम बनता है, तो half of sum of parallel side, sum of parallel side में ये साइड की जो लेंथ है वो है वी एन माइनस वन और प्लस वो वाले साइड की जो पैरेलल की वैल्यू है वो है वी एन, तो यहाँ वी एन आ जाएगा into distance between parallel side, इन दोनों के बीच का डिस्टेंस। तो देखिए एन में से हम माइनस कर रहे हैं एन माइनस वन को, ये आपका दोनों के बीच का गैप आ जाएगा आपका। एन में से एन माइनस वन माइनस कर दीजिए तो ये बीच का जो आपका डिस्टेंस है ये आपको मिल जाएगा। तो बस जी ज़्यादा कुछ रहा नहीं करने के लिए, मैं दो तीन बातें क्लियर कर देता हूँ आपके लिए। यहाँ पे मैं क्या क्या यूज़ कर रहा हूँ। देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि v हमारा u plus A T होता है और ये टाइम t पे डिपेंड होता है, राइट, t की वैल्यू पे डिपेंड करता है। सो, अगर मैं कह रहा हूँ कि vn, तो इसका मतलब है मीन्स जब t मेरा n है तो मतलब vn का मतलब होगा u plus A N, तो ये मतलब है बेटा। If I से v n minus one तो उसका मतलब क्या है, मतलब टाइम जो है n minus one आपने लिया है तो v n minus one में डालूंगा तो u plus a into n minus one आपका यहाँ पे बन जाएगा। बहुत सिंपल है, आराम से आप देखिए समझ में आएगा, कोई इतनी बड़ी चीज नहीं बता रहा मैं तो, ठीक है। तो अब आप फॉर्मूले में पुट कर दीजिए। देखिए S nth will be equal to half into, तो सबसे पहले वो कह रहा है कि वी एन है ना, that is u plus A N plus V, नहीं पहले वी एन, वी एन ये डाल दिया, V N minus one add करना है तो आ जाएगा प्लस you, ध्यान से देखिए u plus A into N A N, A into minus one तो बन गया माइनस ए। ये पूरा खोल के मैंने प्रॉपरली इसमें डाल दिया, ठीक है। ये वाला ये रहा, ये वाले को ए मल्टीप्लाई करके मैंने यहाँ लिख दिया इनटू, ये देखिए ये बन जाएगा आपका n minus n plus one, minus को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया दोनों के। देखिए एन से एन आपका कैंसिल हो रहा है, आपका कोई दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर। और, और कुछ नई ताजी चीज नहीं, और कुछ भी नहीं है, अगर यहीं पे हो जाएगा। देखिए सो फाइनली देखिए ये आपका आ गया u plus you, ये हाफ अभी रखिए यहाँ पे, u plus you बन जाएगा आपका टू you, ये रखो इसको। अब आप एक काम कर सकते हो, ए एन और ए एन बन गया टू ए एन, बिल्कुल बन गया जी, और माइनस ए को एज it is रख लेते हैं, बहुत बढ़िया। टू को ना अंदर मल्टी, एक काम करते हैं, टू को अंदर मल्टीप्लाई बाद में करते हैं, इन दोनों में से पहले ए कॉमन निकाल लेते हैं, मतलब one by two into two u plus a common निकालो तो अंदर आएगा टू एन माइनस वन, ठीक है।
अब एक काम कर यार, वन बाय टू को दोनों से कर दे मल्टीप्लाई। तो जैसे इन दोनों से मल्टीप्लाई करोगे तो देखो टू you by two करेंगे तो टू से टू कटेगा तो यू बच जाएगा, परफेक्ट। ए बाई टू को ए बाई टू रहने देता हूँ और अंदर आ जाएगा टू एन माइनस वन। तो लीजिए एस एन का जो फॉर्मूले की DERIVATION है वो यहाँ पे आपसे हो गई है। I hope आपको ये जो सारी जो DERIVATION है with the help of the graph वो समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो आज के लेक्चर के अंदर हमने KINEMATIC EQUATION को डिराइव किया है with the help of the graph and I hope आपको इसकी एक एक चीज अच्छी तरह समझ में आ गई होगी कि क्यों और किस तरीके से हमने वो चीज फाइंड करी है। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.